ओम स्री गने साइनमा दोस्तो एश्क्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 मई रविवार के रासी फलके बारे में की यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकुन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में, हम आपको एक उपाई भी बताएंगे, जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें, दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं, तो च अरक राशी वालों के लिए रविवार का दिन, सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं, दोस्तों आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी, साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्थ दित क करेगी संतान की तरफ से, उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाचार आपको मिल सकता है, आपका सिद्धानतवादी दरश्टिकौन, समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है, साथी धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियो में आज आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा, प्रॉपर्टी संबंदित कोई रुका हुआ, काम पूरे होनी की आज संभाव ना है, दोस्तों आज के दिन का समय आपको अच्छे बुरे की समझ दे रहा है, साथी भग्य और संतान संबंदित कामों में भी सुविधा प्रदान कर रहा है, आपका विवेक और आदर्स वादी स्वभाव आपके लिए आज महत्पपूर्ण उपलब दियां दिलाएगा, दोस्तों आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक हैं, जो लोग आपके खिलाफ थे, आज वही आपके पक्ष में आएंगे, औ दोस्तों भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में सायक रहेगा, आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे बढ़ने और अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में मदद करेगी, दोस्तों घर में किसी धार्मिक उत्सव के आयोजन क भी आज योजना वनेगी, आप दोबारा से अपने आपको तरोताजा महसूस करेंगे, साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुधार आ जाएगा, जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहे दोस्तों बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है, दोस्तों किसी भी प्रकार की उधारी से आज दूर रहें, धनके लेंदेन संबंदी कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं, कोई भी काम करने में जादा सोच विचार में समय ना लगाएं इस से समय आपके हाथ से निकल सकता है, सामाजिक रिस्तों को मदूर बना कर रखना आवश्चक है, कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती हैं, जिसकी वज़े से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे, अपने स्वयभाव को पॉजेटिव बना कर रखें, दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान देने की आवश्चकता है, कि आपके सरल स्वयभाव का कुछ लोग नाजायज फायदा उठा सकते हैं, जिससे आपकी मन इस्तिती कुछ विचलित हो सकती हैं, दूसरों के मसले सुल जाने में, आपके महत्पपूर्ण काम भी रुख सकते हैं, दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है, तो अवश्चे पूरा करें, नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड़ सकती हैं, और कुछ लाबदायक मोके भी आपके हाथ से निकलने की आज संभाव ना हैं, दोस्तों साती सात दिख खावे की प्रवर्टी से भी आप दूर रहें, इस समय धन संबंदी कुछ नुक्सान दायक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं, इस लिए किसी भी प्रकार के निवेश को आज फिलाल टाल दें, संपत्ति संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के सा खराब ना हो, बच्चों की गति विदियो पर ध्यान रखने की अतियावशक हैं, उनके कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिशानी में डाल सकती हैं, उन्हें शकारातमक कारों में व्यस्त करना अतियावशक हैं, जो उनके भविश्य के लिए काफी लाबदायक साबित होगा, दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं, दोस्तो घर का माहौल, अनुशासित और आज खुशन मा रहेगा, प्रेम संबंदों में मरियादा बना कर रखना आवशक हैं, आपकी समस्याओं को सुल जाने में, आपके जीवन साथी वे बच्चों का पूरा शयोग रहेगा, जिससे आपका आत्म विश्वास काफी अच्छा बना हुआ रहेगा, दोस्तो नजवी के जिस्तेदारों से मेल मिलाप और घुमने फिरने का आज प्रोग्राम बन सकता है, जिससे घर परिवार में वातावरन, खुसनमा और सुकत बना रहेगा, दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है, दोस्तो कार रहे इस थल पर लिए गए ठोस निर्णे बहतरीन साबित होंगे, और कामियाबी भी आपको अवश्य मिलेगी, आज मारकेटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कारों में समय अधिक व्यतीत करें, शेयर वे रिस्क प्रवर्ती वाले कामों से दूर रहें, आपके साथ छल या धूका धड़ी हो सकती है, नोकरी में किसी प्रकार के इस्थान परिवर्तन या तबादली की भी आज इस्तितियां बन रही हैं, कार रहे इस्थल पर किसी पडोसी के द वेविसाइक कार्य प्रणाली में बदलाव लाना आपके लिए आवश्चक है, जिससे और अधिक बहतर परिणाम आपको हांसिल हो सकें, दोस्तों वेविसाइक प्रतिष्ठान में अनुबभी और परिवार के वरिष्ट जनू की अनुमती और सहमती से कार्य करने से काफी स समस्यें आसानी से हल हो जाएंगी, धन के लेन देन संबंदित कार्य में अचानक से कोई लाबदाइक इस्तिती आज बनेगी, जिससे आपको काफी खुसी का अनुबभ होगा, दोस्तों कार्य छित्र में जो आप बदलाव संबंदित योजनाएं बना रहे हैं, उन सभी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं है, इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस संबंदित कार्यों में लगाएं, वर्तमान गति विदियों पर अपना ध्यान केंजिर्ट करें, आपके लिए बहतर रहेगा, दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वा शक है, इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोझाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर भगवान शूर्यदेव का इसमान करते हुए बहते हुँ जल में छोड़ दें और साथ साथ अपनी मनों काम नहीं मांगें या दूस्तों इतना करने मातर से ही भगवान शूर्यदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दू दे लगेंगे दोस्तों भगवान शूर्यदेव कासिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस सूर्यदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद